नमस्कार, मैं हूं अर्जुन खजूरी और आपका स्वागत है हमारे चैनल में। इस समय एक बड़ी ब्रेकिंग जो है महाराष्ट्र से आ रही है, वो ये है कि कैबिनेट का जो एक्सपेंशन है उसको लेकर के जो है फॉर्मूला जो है तैयार हो चुका है और भारतीय जनता पार्टी और Shiv sena के बीच में जो है इस पर बैठकों का दौर जो है वो चल रहा है। और सूत्रों के हवाले से ऐसा सुनने को मिल रहा है कि BJP के पास जो है 25 के आसपास जो है मिनिस्टर आने वाले हैं और वहीं बात की जाए अगर Shiv sena की तो लगभग 13 मंत्रालय जो हैं वो Shiv sena के पास जाने वाले हैं, 13 मंत्री जो हैं वो Shiv sena के कोटे में जाने वाले हैं। अगर बात की जाए महाराष्ट्र विधानसभा की तो 288 वाली इस विधानसभा में जो है 42 जो है वो मंत्री रह सकते हैं। और ऐसा क्यास लगाया जा रहा है कि 11 जुलाई को जो सुप्रीम कोर्ट जो है अपना वर्डिक्ट देने वाला है, क्योंकि कोर्ट के अंदर जो है 16 एमएलए के को अयोग्य करार देने का फैसला उसमें अभी तक लंबित है, तो उसके बाद जो है ये कैबिनेट एक्सपेंशन हो सकता है। और ऐसा भी सुनने को मिल रहा है कि दो चरणों में इस कैबिनेट को जो है एक्सपैंड किया जा सकता है, जिसका पहला चरण जो है वो आने वाले राष्ट्रपति चुनाव से पहले हो सकता है और जो दूसरा जो फेज होगा कैबिनेट एक्सपेंशन का वो राष्ट्रपति चुनाव के बाद हो सकता है। और इसमें अगर बात की जाए देवेंद्र फडणवीस और Eknath Shinde की, तो ऐसा सुनने में मिल रहा है कि Eknath Shinde जो है, जिनके पास maha vikas aghadi जो गवर्नमेंट थी जिसमें uddhav ठाकरे खुद मुख्यमंत्री थे, उस समय उनके पास जो मंत्रालय थे, चाहे वो अर्बन डेवलपमेंट का हो या फिर एमएचआरडीसी का हो, दोबारा से जो है Eknath Shinde ये अपना रिटेन कर सकते हैं दोनों मंत्रालय। और वहीं बात की जाए अगर देवेंद्र फडणवीस की, जो 5 साल मुख्यमंत्री रहे 2014 से लेकर के 2019 तक, उस समय उनके पास जो है गृह मंत्रालय, होम उस, जो स्टेट का होम मिनिस्ट्री है वो उनके पास थी। मुख्यमंत्री पद जो है एकनाथ शिंदे जाने, Eknath Shinde के पास जाने के बावजूद जो है होम मिनिस्ट्री जो है वो फिर से देवेंद्र फडणवीस के पास आ सकती है, क्योंकि BJP के पास जो है 106 का आंकड़ा है एमएलएस का विधानसभा में। और जितने भी बड़े डिपार्टमेंट्स हैं, क्रीम डिपार्टमेंट्स हैं, चाहे वो रेवेन्यू हो, फाइनेंस हो, एजुकेशन हो, एनवायरनमेंट हो, ऐसा माना जा रहा है कि ये सभी डिपार्टमेंट जो है भारतीय जनता पार्टी अपने कोटे में शामिल कर सकती है। और बात की जाए Shiv sena की, तो Shiv sena के पास इरिगेशन, एग्रीकल्चर जैसे डिपार्टमेंट, अर्बन डेवलपमेंट जैसे डिपार्टमेंट आ सकते हैं। और इसका जो फॉर्मूला निकाला गया है कि मिनिस्ट्री जो है किस हिसाब से दी जाए, ऐसा सुनने में आ रहा है कि जो इस समय देश के गृह मंत्री Amit Shah हैं, उन्होंने जो है इस फॉर्मूला पर काम किया है कि Shiv sena के हर 3 एमएलए पर एक मिनिस्टर और BJP के हर 4 एमएलए पर जो है एक मिनिस्टर, इस हिसाब से जो है कोटे को फिक्स किया जा रहा है। और इस हिसाब से ऐसा जो सिनेरियो वहां पर महाराष्ट्र में बनता दिखाई दे रहा है, 25 के लगभग जो है BJP के कोटे से मिनिस्टर आ सकते हैं। महाराष्ट्र के उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने नागपुर में जब रिपोर्टर से बात की तो उन्होंने बताया कि अभी जो कैबिनेट एक्सपेंशन है उस पर चर्चा चल रही है, लेकिन उससे पहले जो है उन्हें कुछ समय चाहिए, उस पर चर्चा करने के लिए समय चाहिए, ये उन्होंने मीडिया से रूबरू होते हुए बताया। महाराष्ट्र में नई सरकार बनने के बाद 30 जून को जो है मुख्यमंत्री Eknath Shinde और उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस ने जो गवर्नर के राजभवन में भगत सिंह कोश्यारी जी के नेतृत्व में जो है शपथ ली थी मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री पद की, उसके बाद से ही जो है राजनीतिक चर्चाएं तेज हो गई थी महाराष्ट्र में कि अब कैबिनेट का जो विस्तार है वो कब तक होगा। और अभी जो इंतजार है वो चल रहा है 11 जुलाई तक का, क्योंकि 16 एमएलए को के डिस्क्वालिफिकेशन का और साथ ही में जो शिंदे गुट ने जो नया विप जो बनाया है उस, उसको जो है चैलेंज किया गया है कोर्ट में, तो उसी वर्डिक्ट के बाद जो है ये कैबिनेट एक्सपेंशन हो सकता है। Eknath Shinde के साथ जो 50 बागी विधायक थे उसमें अगर बात की जाए, जो पिछली सरकार थी जिसमें उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री थे, उसमें 9 ऐसे मंत्री थे जो रेबल ग्रुप के साथ, जो Eknath Shinde के बागी ग्रुप के साथ जो है अलग हुए थे उद्धव ठाकरे से। उनमें से 6 जो मिनिस्टर हैं वो Shiv sena के थे और बाकी जो 3 मिनिस्टर हैं वो इंडिपेंडेंट या फिर किसी छोटी पार्टी से बिलोंग करते थे। तो ऐसा जो है सूत्रों के हवाले से माना जा रहा है कि Eknath Shinde जो हैं दोबारा से वापस से जो है उन्हीं लोगों को वो मंत्रालय देना चाहते हैं, उन्हीं 9 लोगों को वो मंत्रालय मिल सकता है जो पहले भी मिनिस्टर थे, ताकि जो पार्टी के बीच में डिसकंटेंट को जो है उसको अवॉइड किया जा सके। और वहीं अगर बात की जाए भारतीय जनता पार्टी की, तो BJP इस बार जो है नए फॉर्मूले के साथ उतरना चाहती है। भारतीय जनता पार्टी जो है नए लोगों को इस बार जो है कैबिनेट में मौका दे सकती है, जो पहले जिनके पास कभी मंत्रालय नहीं रहा है उनको इस बार कैबिनेट एक्सपेंशन में उनके पास एक अपॉर्चुनिटी आ सकती है मंत्रालय संभालने की, क्योंकि कुछ समय बाद जो है महाराष्ट्र में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और भारतीय जनता पार्टी इन नए चेहरों को उतार करके जो है लोगों के बीच में जाएगी और देखेगी कि ये जो फॉर्मूला है नए लोगों को मंत्रालय सौंपने का, क्या ये लोगों के बीच में एक्सेप्टेबल है, क्या लोग इन नए जो मिनिस्टर्स बनाए जाएंगे जिसमें हमें कुछ यंग चेहरे, कुछ महिला चेहरे भी देखने को मिल सकते हैं, क्या ये लोगों के बीच में एक्सेप्टेबल है या नहीं। इन सब कैबिनेट विस्तार के बीच में जो है नए लीडर ऑफ अपोजिशन भी चुने जा चुके हैं, जो हैं एनसीपी से आने वाले, नेशनल कांग्रेस पार्टी से आने वाले अजीत पवार। उन्होंने जाकर के जो है राज्य के गवर्नर भगत सिंह कोश्यारी से भी मुलाकात की, उनसे भेंट की और अगर बात की जाए इस समय महाराष्ट्र विधानसभा के जो स्पीकर हैं राहुल नार्वेकर, उन्होंने भी जो है ये कहा है कि एनसीपी जो है इस समय सिंगल लार्जेस्ट अपोजिशन पार्टी बन करके उभरी है और उसी वजह से जो है अजीत पवार बने हैं लीडर ऑफ अपोजिशन महाराष्ट्र विधानसभा में। और मुख्यमंत्री Eknath Shinde ने भी जो है अजीत पवार की तारीफ करते हुए कहा है कि वो एक मैच्योर पॉलिटिशियन हैं और एक अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर हैं और कहीं ना कहीं इससे एक हेल्दी Politics की शुरुआत होती हुई महाराष्ट्र में दिखाई दे रही है। हालांकि कुछ दिन पहले sharad pawar ने कहा था कि 2024 तक जो है ये सरकार नहीं टिक पाएगी, उससे पहले ही जो है ये सरकार का तख्ता पलट हो सकता है। और ऐसे ही कुछ बागी सुर हमें Sanjay Raut से भी सुनने को मिले थे। अगर बात की जाए कैबिनेट विस्तार की, तो जो फॉर्मूला है कि किसी भी स्टेट में आप जितने भी उसकी टोटल विधानसभा की सीटें हैं उसके 15% से ज़्यादा आप जो है मिनिस्टर नहीं ले सकते। तो उस हिसाब से महाराष्ट्र विधानसभा में देखा जाए तो लगभग 42 के आसपास जो है मिनिस्टर रख सकते हैं। और वैसे ही कुछ तैयारी चल रही है जिसमें 25 के आसपास जो है भारतीय जनता पार्टी के कोटे से रहने वाले हैं और 12 से 13 जो मिनिस्टर हैं वो एकनाथ शिंदे गुट के रह सकते हैं, जिसमें कुछ हमें इंडिपेंडेंट और छोटी पार्टी के भी जो है एमएलएस देखने को मिल सकते हैं कार्यभार संभालते हुए एक मंत्रालय के रूप में। जब से महाराष्ट्र में एमएलसी के चुनाव के बाद से जब से जो है विधायक बागी होकर के एकनाथ शिंदे के ग्रुप में गए हैं, यहाँ पर एक बहुत बड़ी चीज़ उनको संभालनी थी, वो थी अगर सरकार बनती है तो उसके बाद जो मिनिस्ट्री है वो कौन सी मिनिस्ट्री जो है किसको दी जाए। और ये एक बहुत बड़ा कारण है कि BJP ने 106 एमएलए होने के बावजूद जो है स्टेप डाउन किया सीएम पद से, क्योंकि 2024 में जो चुनाव होने वाले हैं उससे पहले कहीं ना कहीं महाराष्ट्र की जनता का जो है दोबारा जिल दोबारा दिल जीतने का प्रयास है भारतीय जनता पार्टी का। और ये एक मुख्य कारण हो सकता है कि devendra fadnavis जो है वो वापस से गृह मंत्रालय ले सकते हैं, क्योंकि 2014 में उन्होंने जो एक ड्रीम प्रोजेक्ट अपना शुरू किया था आरे आरे फॉरेस्ट का, मेट्रो थ्री के नाम से जो प्रोजेक्ट शुरू हुआ था, 2019 में उद्धव सरकार आने के बाद से उस प्रोजेक्ट पर रोक लगा दी गई थी। हालांकि उस पर उसका जो है 25% काम जो है वो पूरा हो चुका था और अब दोबारा से वो मंत्रालय लेकर के जो है devendra fadnavis यहाँ पर उस कार्य को रिज्यूम करना चाहते हैं। मेट्रो थ्री का वो जो उनका ड्रीम प्रोजेक्ट था, जिससे महाराष्ट्र में जो है गाड़ियों की जो पार्किंग की जो समस्या है उसका कहीं ना कहीं लोगों को वहाँ के निजात मिलेगी। और उसके अलावा बात की जाए अगर बुलेट ट्रेन की, तो बुलेट ट्रेन को भी जो है जल्दी से जल्दी Mumbai से अहमदाबाद के बीच का जो उसका प्रोजेक्ट है उसको किस तरह से जो है ख़त्म किया जाए जल्दी से जल्दी, उसको लेकर के भी जो है भारतीय जनता पार्टी आगे का विकास के कार्यों को लेकर के जो है मिनिस्ट्री अपने पास रख सकती है। और अगर बात की जाए Eknath Shinde की, तो क्योंकि उनके पास जो है एमएचआरडीसी का मंत्रालय था, अर्बन डेवलपमेंट का मंत्रालय था, और इसमें एक मुख्य जो प्रोजेक्ट है Mumbai नागपुर एक्सप्रेसवे का, उसका भी कार्य तेजी से किस तरह पूरा किया जाए, क्योंकि जो उद्धव ठाकरे के साथ इस समय विधायक हैं, जो उद्धव ठाकरे का इस समय खेमा है, कहीं ना कहीं वो चाहेगा कि अ, अभी सरकार तो बन चुकी है लेकिन इनके बीच में जो फूट है वो इस तरह से डाली जा सकती है कि मंत्रालयों का बंटवारा किस तरह हो। और यही एक वजह है कि कैबिनेट एक्सपेंशन में कोई ज़्यादा जल्दी नहीं की जा रही है, एकदम उस पर समय लेकर के हर एक छोटे से छोटे पहलू पर विचार करके जो है भारतीय जनता पार्टी और Shiv sena की ये जो नई सरकार बनी है, गठबंधन सरकार बनी है, जिसमें Eknath Shinde मुख्यमंत्री हैं, उस पर कार्य कर रही है। और आपका क्या कहना है, आपके क्या विचार हैं इस कैबिनेट एक्सपेंशन को लेकर के, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कर सकते हैं कि किसको जो है कौन सा मंत्रालय मिल सकता है, क्या दोबारा से हमें वही चेहरे देखने को मिलेंगे जो पिछली सरकार में जिनके पास जो मंत्रालय था, या फिर जो भारतीय जनता पार्टी की नई रणनीति है जिसमें नए चेहरों को मौका दिया जा सकता है मंत्रालय संभालने का, क्या फिर या फिर उनके पास इस बार मौका मिलेगा उनको नई जिम्मेदारी लेकर के जो है महाराष्ट्र की जनता का दिल जीतने का। आप अपनी राय कमेंट बॉक्स में हमारे साथ शेयर कर सकते हैं। हम फिर से इससे जुड़े ताज़ा अपडेट के साथ आएंगे एक नई वीडियो लेकर के, और आप बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।